Hello guys, welcome to youtube study. और इस वीडियो में हम देखेंगे कि fraction को percentage में कैसे कन्वर्ट करते हैं और percentage को fraction में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। तो शुरू करते हैं। पहले fraction percentage को fraction में देखते हैं कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो मान लीजिए हंड्रेड, मान लीजिए फिफ्टी परसेंट लिखा है, फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट का मतलब होता है फिफ्टी पर हंड्रेड। तो इसका मतलब हुआ, अगर इसको हम सिंप्लीफाई कर देंगे तो वन बाई टू आ जाएगा। इसका मतलब फिफ्टी परसेंट का जो fraction होता है वो होता है वन बाई टू। और इसी तरह मान लीजिए हम देखते हैं कि ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट का मतलब हुआ ट्वेंटी पर हंड्रेड, तो इसका मतलब हो गया वन बाई फाइव। तो ट्वेंटी परसेंट को fraction में हम कहते हैं वन बाई फाइव। ठीक है, तो हमने देखा कि अगर किसी भी percentage को हम fraction में कन्वर्ट कर रहे हैं, किसी भी परसेंट, किसी भी परसेंट को, किसी भी परसेंट को अगर fraction में हम कन्वर्ट कर रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं उसको, सॉरी डिवाइड कर दे रहे हैं उसको हंड्रेड से, मतलब वो डिवाइड किया जा रहा है हंड्रेड से। ठीक है, तो अब देखते हैं कि fraction को percentage में कन्वर्ट करने के लिए क्या किया जाता है। मान लीजिए वन बाई टू है fraction, अब इसको हम percentage में हमें कन्वर्ट करना कर देना है, तो उसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से। अब जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, फिफ्टी। इसका मतलब one by two is equal to fifty percent अगर हम percentage में बात करें fraction की। और इसी, इसी तरह वन बाई फाइव है, वन बाई फाइव को अगर हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा, ट्वेंटी परसेंट। तो इसका मतलब ये होता है कि अगर हम इसकी बात करें तो इसका मतलब हुआ कि टू का फिफ्टी परसेंट जो है वो वन है। ठीक है, नी-, नीचे वाले में क्या वन बाई फाइव, इसका मतलब हुआ कि फाइव का ट्वेंटी परसेंट जो है वो कितना है, वन है। ठीक है, तो हमने क्या सीखा कि अगर हम fraction को, fraction को अगर हम परसेंट में बदल रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं हंड्रेड से। ठीक है, और अगर हम परसेंट को fraction में बदल रहे हैं, परसेंट को अगर हम fraction में बदल रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं हंड्रेड से। ओके, एक दो एग्जांपल और ले रहे हैं। मान लीजिए टेन परसेंट है, अब इसको हमें fraction में चेंज करना है, तो क्या करेंगे, टेन बाई हंड्रेड, इसका मतलब वन बाई टेन, ठीक है। अब इसी का अगर हम इसी के fraction को अगर हम परसेंट में बदलें तो क्या करेंगे, तो हम इसी को वन बाई टेन को मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से, इसका मतलब टेन परसेंट। ओके, तो ओवरऑल समरी क्या आई कि भाई अगर fraction को परसेंट में चेंज करेंगे तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से, और अगर परसेंट को fraction में चेंज करेंगे तो क्या करेंगे, तो सीधे डिवाइड कर देंगे हंड्रेड से। That's all. Thanks for watching. If you like the video then please like, share and subscribe. Thank you.